हमने पिछले कलास में देखा था कि महमूद गजनी पूरे भारत की एक फ्यूचर रिलिवेंस को तयार कर देता है जैसा कि हमने देखा था उत्रापथ जो सिल्क रूट से कनेक्ट होता है उसको उसके वज़े से इस एक रिलिवेंसी में आया फिर छोटे छोटे जो सामन्त है उस पर एक बड़ा समराज का मतलब अभाव दिखा वहाँ पर थाड़ बड़ अर्वनाइजेसन की निव परती है और भारत में इसलाम का आगमन होता है इसके साथ ही फिर एक हजार तीस में इसकी मृति हो जाती है एक और भारत में इसको एक लुटेड़े की संग्या दी जाती है वहीं मिडिल एशिया में इसको एक महानाय के तौर पर देखा जाती है इक सफल सासक था फिर इसके बाद जब इसकी मृति होई उसके बाद इसके तरह योग सा हर इक माप अपने बच्चों को अपने की तरफ बनाना चाहते हैं लेकिन उनको यह पता ही नहीं होता कि उसकी परस्तितिया ही उसको योग बनाएगी महान बनाएगी अक्बर की परस्तितियों ने अक्बर को महान बनाया भीम राम विदकर की परिष्थितिया ने उसको महान बनाया अब्दुल कलाम की परिष्थितियों ने उनको महान बनाया परिष्थितियों से लगना वो जानते थे परिष्थितियों के कॉडिंगे उनका एक बिक्टित्तों का निर्वान हुआ भगवान सिर्कृष्ण, अम्पराहम लिंकन, हजरत मुहम्मद प्यगंबर, सब के अपनी परस्तेती आ रही, जिसके उन्होंने लड़ा फिर उससे वो आगे बर्जे चले थे, अब चुकि गजनी समराज में कोई उसके तरह योग, कोई शासक हुआ नहीं, तो उसका ही एक सामन्त है, गुरित, वहां का एक राजा हुआ अलाउदीन, अतियोग्य, और अलाउदीन के निधित्रों ही दिदों का विकाश हुआ, उन्नक्ति हुआ, इसके बाद है कि गजनी के राजवनसों ने अलाउदिन के भाई कुछ उनके साथ बत्तमीजी गर दी इसके बाद अलाउदिन गजनी में घुश कर पूरी गजनी को जला देता है आग में फेक देता है उसके बाद से इसका नाम एक टाइटल इसको मिलता है दुनिया को जलाने वाला अलावदी जहां सोर्ष जहां सोर्ष का मतलब दुनिया को जलाने वाला यहीं से गोरियों को परिवार का उत्तान की सुरुवात हो जाती है उसी गुरीद में ही दो भाई हुआ करते थे ग्यासुदिन महमुद और मुहम्मद इबन शाम के दुनों बहुत ही महत्तवकांची बेखती थे कि दुनुन ने आपस में सम्खोता करा कि ईक रास्त में तुम कबजह कर लों दूसरे मैं कबजह को लिसरे एस की लुट की बात करने हैं हमेशा से इस सिल्क जुट सödर करने की सोचा जाता है किसका ज्यादा बर्चश रहेगा वहाँ पे इस शिल्क रूट यानि चाइना से लेकर इरान साथी अरभिया और इउरोप को कनेट करता है और एक और रास्ता था रूट भी उत्रापत जो कि आपका पच्चिमी पंजाब पाकिस्तानी पंजाब जो है अभी का वहां से बंगलादेश तक को कनेट करता है अभी का बंगलादेश जो उसको कनेक्ट करता है यह उत्र उत्रापत हो गया पहले तक्सिला से तामरली पी हुआ करता था अब गजर्वी राजवांस के लोग पंजाब में अपना अड़ा बना लिये थे गोरियों के दर से जा कर अब गोरियों कह अब इसको जिम्हयका अब.. इसको जिम्मेदारी मिली रूट B की और रूट A की जिम्मेदारी उसके बड़े भाई ग्यासवदिन महमुद को मिले थे, तो दोनों अपना अपना तरीके से दोनों पर कपजा करेंगे, अब चुकि इनको जिम्मेदारी मिली रूट B की उत्रापत, तब इनको उसके लिए भ दजनवी बैठे थे और बोलन तो इनको लगा कि भारत में घुषने का दरवाजा आया प्लान बनाई इन्होंने अपना कि हमको ऐसे से करके घुषना है बोलन के दरवाजे से ते 1778 में इन्होंने प्लान बनाया और घुषने का सब कुछ कर लिया तो चलते हैं सेनावना लेकर पहुंचे आया अब लेकिन वहां पे बहुत बड़ी बाद है रन अपक्ष वहां अच्छी अच्छी आर्मी फंज जाती है सप्लाई रुख जाते हैं वहां पे उसने वहां स सकती साली राजा मूल राज सोलंकी राजा है तिन्हम तैयार बेटाता आओ कि ते जोड़ा तोड़ा कमार है ज़िव गोरी को को तोड़ा तोड़ा घुचे करकर के अपना जान बजा के भागे गोरी फिर इनको समझ में आगे कि नाना भारत का दर्वाजा बोलन नहीं है भारत का दर्वाजा है खैबर अब इनको समझ में आगा थी भरत का जो दर्वाजा है वो खैबर है और खैबर के दर्वाजे पे था गजनी राजवन्स के लोग उसका अंतिम राजा कौन था खैबर के दर्वाजे पे खुश्रो मली अब मुहमद गोरी ने लहोर का घेरा डाल दिया एक बहुती मज़िदार करना कर ति शुन लो किंगसीट नो किंगसीट राजसाई किसी रिष्दार को नहीं मानती आज खल देखते हो हाँ मा बेटे आपस में लड़ गए चाचा भतिचा लड़ गए पापा बेटा लड़ गए राजनिते का नियम है राजसाही किसी रिस्तदारी को नहीं मानते ये राजसाही का नियम है तब क्या हुआ 1190 में लहोर का घेरा लगा दिया अब खुसरो मलिक को पैगाम भेजता है भाईजान हम भी मुसल्मान तुम भी मुसल्मान आओ दोनों मिलकर इन काफिरों का बिनास करें अब यहां काफिर कौन राजपूर्ट अब खुसरो मलिक बाहर तो निकला है सुन लो बहुत मज़दार गटना ही है खुसरो मलिक इतने पे बाहर निकला है इसने पैगाम भेजा 1990 में लहोर का घेरा डाला हुआ था उसके बाद पैगाम बेजा कि भाईजान हम भी मुसल्मान और तुम भी मुसल्मान आओ दोनों मिलकर आओ दोनों भाई मिलकर इन काफिरों का भिनास करें सुन लो किसका राजपूतों का अब खुश्रों मोली बाहर निकाला है और जैसा ही गले मिले गोरी ने टाल गई हिला दिया चाकू बहुत अच्छा किया जिस फिल्ड में तुम हो उसके आधारबुद सिधानतों को अगर तुम नहीं जानते तो खतम खतम अब खुश्रों मली को धोके से इसने मार दिया और लाहर पे कबजा कर लिया लाहर पे कबजा मतलब पंजाब पे कबजा और उस समय दिल्ली पर पृच्पी राजपूत सासक राजपूत बहुत बहादूर होते हैं इमें कोई सक नहीं है बियों बहुत हैं नेतिकवान द कम बहुत है आधरस्वादी बहुत है लेकिन अब धुरुयुधन से क्या नहीं किता अंधर कर talk करोई शकुनी से क्या नहीं कर लें राजपूत की बिता में कोई कमी नहीं है यूद करने की चंता में कोई कमी रेंगे लेकिन दुष्मन जो बाहर से आए हैं अब ये कराजपूर दूसरे लाज़़ूर से लड़ रहा है तो दोनों आधर्सकों समझते नद्रिता को समझते हैं लेकिन जो दुष्मन बाहर से आए इनके लिए कौन सी आधर्स मधेस या पशीमेश्या के लिए कौन सा अब लहौर पंजाब जो अभी पाकिस्तान वाला पंजाब है यह वाला पस्वी पंजाब और एक अपना इंडिया वाला पंजाब है अब पंजाब के एक साइड मुम्मद गोरी और दूसरे साइड प्रित्विराचावान क्योंकि प्रित्विराचावान का जो गड़ था वो अजमेर था और दिल्ली का कारवार इनके नाना आनन्त पालत उमर ने इनको खुशो कर दे दिया था अब दिल्ली मतलब पंजाब अब एक और ये और एक और ये अब वहीं पे जगाय परता है तबरहिंद जिसको अब हम लोग भतिंड्या के नाम से जानते हैं इसी को लेकर दूनों में जगड़ा हो गया और यहीं तरायन का युद्ध हुआ पहला युद्ध 1191 का जिसमें प्रिथ्वी राज चोहान की जीत हो जाती है महम्मदकरी खायल वस्ता में युद्धू में पड़ा हुआ बस तलवार निकाल कर गर्धन अलग कर देनी थी सब्सक्राइब फ्ल 속 वस्ता्णी काँ द jijए हुआ हिए कि मैं अध्यार नहीं उठाउंगा लेकिन जब पिस्व पिता मा वान चलाने लगे तो एक बार उन्होंने भी हतियार उठा लिया था कई घरों में आप उनकी फोटो देखेंगे मावारत की रत का पहिया लेकर बजन चाहे जितना जाए प्रान ना जाए प्रान कहा जाए भई यह दुनिया का खेल है सबको दिखाई ने पड़ता सुरज पूरम से उपता है पच्चिम में डूपता है असलियत क्या है हमको लगता है धर्ती पूरम से पच्चिम की तरफ भूमती है अगे रसलियत क्या है भष्चिम से पूरव की तरफ भूलती है यह तुम्हें जो भी दिखाई परता है उसका उल्टाई होता है समाज में आपको बहुत से लोग भी देंगे भाईया हम कभी जूट नहीं बोलते भाईया काहे क्या करते हो चपरासी है भाईया इसलिए हो इसल अपा कहते थैं गया वैञा सब्सक्राउत सब्सक्राइब आपक कर दो जो देखने सब्सक्राइब कर लिए अ कहता है या आई अट ठेख ! बाख में और गना अधनल को तो पता चला कि हार ए इस याख सार माजी का लर्का आइइस निकाल रहा है यार прोण एस निकाल आई पंत्रह हुआ रेंक पेटा पेटा प्लीज बेटा अब तुम उसमें भी तिन-चार साल खटे निकला फिर उसके बाद तुमको मिल गया यूपी बिहार का कैडर जिन्दे की मतलब यूद लड़ना तो पड़ेगा पर किस से लड़ना है कब लड़ना है और किस मुद्धे पे लड़ना है यह पता होना चाहिए लड़ाई को तो तुम्हें है छोड़ी के थोड़े किसी को नहीं छोड़ा ही नहीं कोई नहीं बचा निया में यह कभी तूटा ही नहीं पित्विराज जी ने पहले तरान के उद में मुहम्मद गोडी को छोड़ दिया बोले हम राजपुत हैं अरे तुम नहीं मार सका थे तो किसी और से कह देते सब वहां राजपुत ही थोड़ी थे और भी तो लोग रहे होंगे उनसे कह देते कि तुम जरा लोग इसको अलग करते देख ले ना जी भी जी पर मुहमबद गोडी योग के लिवा डाइनेमिक उसके आदमी उसको उठा कर ले गाए पहुंचा लाहर जितने अधिकाड़े उन्हों गलत सुचना देती सब को लटकवा दिया और अपनी पत्नी क को खत लिता है कि अब मुलकात या तो जन्नत में होगी या दिल्ली में क्या ज़्जबे वलाद में रहा होगा यह एक साल एक साल पूरे वो इद्ध के मैदान में ही रहा प्रैक्टिस चबरदस्ट प्रैक्टिस और प्रित्वी राचमान इनको विचारों को लगा कि जैसे म मुहमद गजनी लूटेड़ा था आता था लूटता था चला जाता था वैसे ये भी होगा मुहमद गजनी लूटेड़ा था मुहमद गोरी विस्तारवादी था इत्वीरा चमान गोरी के उद्धेशे को समझ निपाया यह अपने आंत्रिक मामलों में ही उल्जेगा इनको लगाया कि यह उटेड़ा आएगा लूटेगा चला जाए और उसनी अपनी तैयारी करें और जबर्दस तरीके सा तैयारी करें और 1192 में दूसरा तरायन का युद्ध हुआ इस मेरा चमान हार जाते है गोरी का फिर दिल्ली और अजमेर पेकप जा कुछ दिन तक इनको चार आपने पूतुपदी और है प्रिया चला जाता है लोगाय, तुमीस को संभालो मैं चला अपने भाई का मजद कर दूनॐ और ऐसे ईह नको प्रिध्वियार चौहँ का साथ दिया तो प्रिद्विरा चवान नहीं हार पाते अब नहीं दिया जो abdya नहीं आहसा the नहीं ज्यादा हम वर्त नहीं है इस ती एकारश चरण में फिर आता हैस चंदिश्वर का यूद सकताबर का यूद ऑगुड़ी का गुर से लेका वनार्षित है फिर वो और चले झाते हैं इस ही तुर्किक आर्मी में-एक तुर्किस खल्जी कमांडर होता है वक्तियार खल्जी हुआ, इसने कहा है वनार्षि डेख है वनार्षी क्या है गाल निंगल जिद्र अपनी otten बिहार में कोई नहीं कोई धाही नहीं खाली पूरा ननन्दा पहुंचा खिल जीवे तपाही मचाई ननन्दा भूले यह क्या हो रहा है कि सब ध्यान कर रहे है कि यह कुमसा ध्यान है विश्य विद्याने जलाया ननन्दा फिर उसके बाद आगे पढ़ा बंगाल पहुंच गया बंगाल के राजा लक्ष्मन से रहे वैजदार गटनफा एंधी सम्झा उपसुन लोग door calm दो कि द्रवारी की तरफ देखवे चskyl consider मकशुद को बूलाओ असलं को बूलाओ मजहर को बूला को लक्षमन को बुला कि किसी ने लक्षमन से नंसे कहया सहब बाहर तुर्की बहुत बड़ी आर्मी है सहब निकल जा सहब लक्षमन से भाग जाता है सुचुए अब 18 लोगों ने मिल के बंगाल पे कपजा कर लिए मानोगे 18 18 18 18 18 19 20 पर तो यह गाओं को पी कपजा नी कर बात है वे लोगों ने बंगाल के कपजा कर लिया अब खलजी का उत्सा वर्टा चला गया उच्छने का ओ बंगाल के आगे जाएंगे स्वर्न भूमी में इंडोचाइना कंबोडिया लॉस बिलोस लेकिन बंगाल और इंडोचाइना के बीच पहुत खतरनाक जगा नॉर्थिष्ट वहां का प्लैंस वहां का भूर इकताशार वहां का भूर घंडे जंगल हेवी रेनफॉर्ड माउंटेंज खिजी को रस्ता पता नहीं था और ये नॉर्थिष्ट के अंदर घूशने लगे जब ये नॉर्थिष्ट के अंदर दूसरे किनारे पर चले गए तब यह सारे आदमी जो पेड़ पर बैटे थे हमलाब शुरू कर दिये इनके दो त्याया आदमी खताम किसी तरह जान बचा कर रहा बाहर आए बाहर आ तो उसका एक सिपाई था मुबारक था उसने पूछा कि सरकार आपको पता था अंदर क्या ह पस क्या था उतने में इसको चाकू डाला पीट में और घुमा तुछा कि अध्यमी जब तुझे पता ही नहीं था कि अंदर के जाना अंदर क्या है तो जान देने क्या था बक्तियार किर्दी के यह हत्या हो जाती है और बारियो सताब्दी के अंत होते होते बोरियों का घुर से लेकर बंगाल तक अब्जा हो जाता है 1190 में बंजाब बेराणवे में दिली और आजमेर प्रित्विरा चोहन से फिर 94 में चंदावर का युद्ध जितकर बनार्सी तक अब्जा और अब बंगाल तक अब्जा इनका हो चुका है तेरविश्या तब्दी के शुरुआत में दो घठना घटी सुन्दो शुरुआत में बारास तीन में अंधखोद का युद्ध गोरी का भाई तो ना था ना गोरी का भाई जो सिल्क रूट पर कभ्जा करना चाहता था ख्वार्जीमों ने इसको बूरी तरह से हरा दिया उसके बाद सिल्क रूट पर कभ्जा करने का सपना इनका खताम अब सिल्क रूट पर कभ्जा करने का सपना इनका खताब जो बार बार ये गोरी आता था या से जीत कर फिर चला जाता था दूब उजरवाला जो जाने वाला जिसके लिएव जाता था अब उसका सपना खतम हो गया अब क्या करेगा यह लोग, तो जब आपको एक बिशनिस बिहार में और दिल्ली में दिली वाला बिजनेस अब द्धस्त हो जाई तो आप बिहार में ही inreibt कर हो गयं न को सिल्क पर हो गया फाता पथा लिए के लिए साफपना स्रफ बज़स्त हो गया सिल्क बुफट वाला तो दूसरा बिजनेस की भारत के हैं भारत आई था मुद्ना ही था किसी ना किसी करा लेकिन यह घटना और घट जाती है पारसव पांच में जब आप भारते हो ना गिटते हो ना तो मड़े हुए लोग भी आपके खिलाफ सर उठाने लगते हैं के रियाइलिटी है तो उसतर पच्ची में के जो कभीले थे उन लोग ने विद्द्रो करने श्राट कर दिया यह तो पहले से ही एकदम तुखिता सिल्कुरूट का सपना टूटा हुआ था बोरी का बहुत कुरूदी थो उटा था उधर से लॉट काया और खोडियों का दमन की एकदम बहुत ही भ पर रहा था दमन करके तो एक जगह परता है दम्यक वहीं पर इसकी हत्या हो जाती है बाराज़व पांच में अब इसकी तो कोई संताम थी नहीं उत्तर भारत का प्रभारिश में किसको दे रखा था कुदूबदी ने अबक्गों और मध्यश्या में कुदूबदी ने अब किया था एक तास की तरह था और भारत में इस घोवर्नर था निटी अब कोई भी समझदार वहती एक संभारत में रहना पसंद करेगा इसे घुलाम की जिन्दी शपरेगा क्यों जयेगा में एक जाएगा जोईग संद की अब यही पर एबक ने दिल्ली स्लतनत का संना देख चलिए इस से जन्मे इतना ही मिलते अगली वीडियो में तब पत ले जाएंगे